नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे स्वागत करता हूं। lucent gk के क्वेश्चन आपको याद कराने के लिए बोले हैं, उसी के सिलसिले में ये अगला वीडियो है। इसमें 100 क्वेश्चन है, 100 में से 30 का टारगेट है। 30 से देखते हैं कौन कौन सही कर पाता है। lucent हर व्यक्ति ने, हर स्टूडेंट ने पढ़ी होगी, अच्छी बुक है, आप लोगों को पता है एग्जाम में बहुत कुछ उसमें से आता है। कई बार पिछले कई सालों से रेगुलर ये क्वेश्चन आ रहे हैं, देखते हैं आप लोगों में से कौन कौन 30 प्रश्न सही कर पाता है। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन देखिए, यहूदी किस धर्म का पालन करते हैं? यहूदी लोग किस धर्म का पालन करते हैं? यहां पर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए राइट आंसर? तो यहूदी लोग जो हैं ये पालन करते हैं आपका यहूदी धर्म का। ऑप्शन नंबर डी, यहूदी धर्म का पालन करते हैं यहूदी लोग। निम्नलिखित में से कौन से राजा संघमित्रा और महेंद्रवर्मन के पिता थे? बताइए कौन से राजा, ये दो पुत्र थे, एक तो संघमित्रा उनका पुत्र था और महेंद्रवर्मन, बताइए उन राजा का नाम। राइट आंसर हो जाएगा आपका अशोक। याद रखना सम्राट अशोक बहुत ही फेमस, आप सभी को पता होगा। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। कनिष्क किस वंश के, किस वंश से संबंधित थे? चोल, पल्लव, कुषाण या मौर्य? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आपका कनिष्क जो है ये कुषाण वंश से संबंधित थे। ऑप्शन नंबर यहां पर सी कुषाण वंश प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। कनिष्क का एक और क्वेश्चन इसी को घुमा के पूछा गया है, कनिष्क डैश वंश का सम्राट था, तो यहां पर भी सही आंसर हो जाएगा कुषाण वंश का सम्राट था, ऑप्शन नंबर बी। इनमें से कौन सा चीनी यात्री नालंदा आया था और छात्र और शिक्षक दोनों के रूप में रहा? मतलब पहले आया छात्र बन के रहा, उसके बाद वहां पर पढ़ते पढ़ते शिक्षा ग्रहण की और शिक्षक भी बना। उस चीनी यात्री का नाम क्या है? यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आपका इस प्रश्न के लिए option number C Hiuen Tsang. Option number C Hiuen Tsang बिल्कुल राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा नगर गुप्त वंश की राजधानी था? बताइए गुप्त वंश की राजधानी, पाटलिपुत्र, कौशल, काशी या उज्जैन? तो गुप्त वंश की राजधानी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए पाटलिपुत्र था गुप्त वंश की राजधानी। Option number A right answer है पाटलिपुत्र। एलिफेंटा की गुफाएं कहां स्थित है बताइए? एलिफेंटा की गुफाएं बेंगलुरु, कोणार्क, मुंबई या जयपुर? तो एलिफेंटा की गुफाएं ये हैं आपकी मुंबई में। Option number C Mumbai right answer है प्रश्न के लिए। किस वंश ने 10वीं और 11वीं शताब्दी में प्रसिद्ध खजुराहो मंदिरों का निर्माण कराया था? बताइए खजुराहो मंदिरों का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? राइट आंसर हो जाएगा चोल, पांड्य, चालुक्य, चंदेल में से चंदेल वंश के शासकों ने खजुराहो का मंदिर का निर्माण कराया। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। कमेंट करके बताइए खजुराहो के मंदिर किस राज्य में पड़ते हैं? मध्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश? खजुराहो के मंदिर किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में या फिर उत्तर प्रदेश में? इनमें से कौन गुलाम वंश से संबंधित नहीं था? बताइए गुलाम वंश से संबंधित कौन नहीं है? देखिए इल्तुतमिश गुलाम वंश से संबंधित है, बिल्कुल आप जानते होंगे। इल्तुतमिश और बलबन का नाम तो सुना ही होगा हर किसी ने। केकुबाद ये भी गुलाम वंश से संबंधित थे। हम्मीर, हम्मीर गुलाम वंश से संबंधित नहीं थे। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर है, हम्मीर गुलाम वंश से संबंधित नहीं थे। दिल्ली की पहली महिला शासक इनमें से कौन थी? मणिकर्णिका, रानी रूपमती, रजिया सुल्ताना या फिर चांद बीवी? दिल्ली की पहली महिला शासिका कौन थी?
तो दिल्ली की सबसे पहली महिला शासिका यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option number C, Razia Sultan या Razia Sultana. Option number C right answer हो जाएगा। कमेंट करके बताइए रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी? रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है। पानीपत का पहला युद्ध कब लड़ा गया था? ऑप्शन देखिए पंद्रह सौ छप्पन, सोलह सौ इकसठ, पंद्रह सौ छब्बीस, सत्रह सौ इकसठ। राइट आंसर है 1526 में पानीपत का पहला युद्ध हुआ था। ऑप्शन नंबर सी 1526 राइट आंसर है। कृष्णदेव राय डैश के साम्राज्य के शासक थे। कृष्णदेव राय जी जो थे ये शासक थे किसके बताइए? पांड्य, विजयनगर, चोल या चेर। राइट आंसर हो जाएगा विजयनगर साम्राज्य के शासक थे कृष्णदेव राय, याद रखिएगा। और तेनाली रामा इन्हीं के दरबार में थे। आपने सब टीवी पर कार्यक्रम आता हुआ कई लोगों ने देखा भी होगा तेनाली रामा। डैश में जीतने के बाद बाबर को गाजी नाम से बुलाया जाने लगा। बताइए गाजी नाम बाबर का कब पड़ा था? काबुल का युद्ध, पानीपत का युद्ध, खानवा का या घाघरा का युद्ध? राइट आंसर क्या है? तो राइट आंसर है खानवा के युद्ध के बाद गाजी नाम पड़ गया था बाबर का। ऑप्शन नंबर सी खानवा का युद्ध राइट आंसर है बाबर नाम के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन है? अकबर, इब्राहिम लोधी, शेर शाह सूरी या बाबर? राइट आंसर है आपका बाबर। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। बाबर है मुगल साम्राज्य का संस्थापक। खानवा का युद्ध डैश के बीच लड़ा गया था। बताइए खानवा का युद्ध किस किस के बीच में लड़ा गया था? तो खानवा का युद्ध मैंने आपको बताया था बाबर जीता था, बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी, तो बाबर तो होगा ही होगा। बाबर के साथ राणा सांगा। ऑप्शन नंबर यहां पर ए प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा खानवा के युद्ध के लिए। पानीपत का प्रथम युद्ध कहां हुआ था? तो पानीपत का प्रथम युद्ध यहां पर राइट आंसर क्या है? हरियाणा, जम्मू कश्मीर, पंजाब या राजस्थान। राइट आंसर है हरियाणा में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए यहां पर हरियाणा। प्रश्न के लिए पानीपत के प्रथम युद्ध के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। किस मुगल सम्राट ने फतेहपुर सीकरी को अपनी राजधानी बनाया? बताइए किसने बनाया था फतेहपुर सीकरी को अपनी राजधानी? यहां पर राइट आंसर हो जाएगा फतेहपुर सीकरी को राजधानी बनाने थे अकबर। अकबर ने बनाया था फतेहपुर सीकरी को राजधानी। बीरबल किस मुगल सम्राट के दरबार के सदस्य थे? बताइए बीरबल किस मुगल सम्राट के दरबार के सदस्य थे? यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहां पर राइट आंसर है बीरबल थे अकबर के दरबार में। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। भारतीय इतिहास में किसे आलमगीर के नाम से जाना जाता था? आलमगीर, इतिहास में आलमगीर कौन कहलाता था? तो औरंगजेब को आलमगीर कहा जाता था। ऑप्शन नंबर सी औरंगजेब यहां पर राइट आंसर है प्रश्न के लिए। मोती मस्जिद निम्नलिखित में से किस स्मारक में स्थित है? बताइए मोती मस्जिद निम्नलिखित में से किस स्मारक में स्थित है? तो मोती मस्जिद जो है ये सही आंसर हो जाएगा आपका आगरा का किला। ऑप्शन नंबर बी आगरा का किला राइट आंसर है मोती मस्जिद के लिए।
जैसलमेर का किला इनमें से कहां पर स्थित है? बताइए, जैसलमेर का किला इनमें से कहां पर स्थित है? तो जैसलमेर का किला आपका स्थित है राजस्थान में। ऑप्शन नंबर डी राजस्थान यहां पर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारत में फोर्ट विलियम डैश नदी के किनारे स्थित है, बताइए फोर्ट विलियम किस नदी के किनारे स्थित है? क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए सही आंसर? तो सही आंसर है भारत में फोर्ट विलियम ये हुगली नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन नंबर बी हुगली नदी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किसने 1914 में कॉमनवील नामक साप्ताहिक समाचार पत्र की स्थापना की? बताइए, कॉमनवील नामक साप्ताहिक समाचार पत्र की स्थापना इनमें से किसने की? क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए सही आंसर? तो प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा एनी बेसेंट ने कॉमनवील नामक साप्ताहिक समाचार पत्र की स्थापना की। ऑप्शन नंबर यहां पर बी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा एनी बेसेंट। सिपाही विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? बताइए, सिपाही विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? क्या हो जाएगा सही आंसर? यहां पर राइट आंसर है आपका लॉर्ड कैनिन। ये सिपाही विद्रोह के दौरान भारत के गवर्नर जनरल थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा की मांग को 1936 में इसके डैश में आयोजित अधिवेशन में प्रस्तावित किया गया था। संविधान सभा की मांग किस अधिवेशन में प्रस्तावित की गई थी? ऑप्शन पढ़िए, आंसर दीजिए। तो संविधान सभा की मांग ये प्रस्तावित की गई थी फैजपुर अधिवेशन में। ऑप्शन नंबर यहां पर भी फैजपुर अधिवेशन राइट आंसर है। महात्मा गांधी की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहां आयोजित किया गया था? तो महात्मा गांधी ने केवल एकमात्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे और वो था आपका बेलगाम का जो है अधिवेशन। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। 1916 का लखनऊ समझौता किसके बीच में हुआ था? बताइए, 1916 में जो लखनऊ समझौता हुआ था किस किसके बीच में हुआ था? क्या हो जाएगा सही आंसर? तो लखनऊ समझौता हुआ था कांग्रेस और मुस्लिम लीग, मतलब ऑप्शन नंबर सी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और इंडिया मुस्लिम लीग, इनके बीच में हुआ था लखनऊ समझौता। 1930 में महात्मा गांधी ने डैश के विरुद्ध दांडी यात्रा का आयोजन किया। बताइए, 1930 में महात्मा गांधी ने किसके विरुद्ध दांडी यात्रा का आयोजन किया था? क्या हो जाएगा सही आंसर? राइट आंसर है यहां पर ऑप्शन नंबर नमक पर कर लगाए जाने के विरुद्ध, option number D right answer है। <clears throat> भारत के गवर्नर जनरल का पद निम्नलिखित में से किसके द्वारा सृजित किया जा गया है या गया था? तो गवर्नर जनरल का जो पद है पूछा गया है कौन सा अधिनियम था उस समय, तो राइट आंसर हो जाएगा चार्टर अधिनियम 1833, इसके तहत गवर्नर जनरल का पद अधिनियमित किया गया था। ऑप्शन नंबर यहां पर प्रश्न के लिए डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन भारत के गवर्नर जनरल थे? इनमें से कौन गवर्नर जनरल रहा है भारत का? सही आंसर है आपका option number B, C Rajagopalachari ji, ये भारत के गवर्नर जनरल रहे हैं। Option number B right answer है। Swaraj is my birth right and I shall have it, इस यह जो है कथन किस नेता का है? स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक जी ने यह कथन कहा है। Option number C Bal Gangadhar Tilak ji प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सारे जहां से अच्छा गाने के बोल किसने लिखे हैं बताइए? सारे जहां से अच्छा गाने के बोल किसने लिखे हैं? क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए राइट आंसर? यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ये बोल लिखे गए हैं आपके मोहम्मद इकबाल द्वारा। Option number A Mohammad Iqbal ने ये लिखा है। करो या मरो का नारा निम्न में से किस आंदोलन से संबंधित है? करो या फिर मरो किसने बोला था ये आप मुझे बताएंगे, और किस आंदोलन से संबंधित है मैं आपको बताता हूं, ये भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित है। कमेंट करके बताइए करो या मरो का नारा किसने दिया था, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। निम्न द्वारों में से किसका निर्माण प्रथम विश्व युद्ध में शहीद हुए सैनिकों की स्मृति में किया गया था? एक द्वार बना था जो प्रथम विश्व युद्ध में सैनिक शहीद हो गए थे, उनकी याद में एक दरवाजा बना है, एक द्वार बना है, इनमें से कौन सा है? राइट आंसर हो जाएगा आपका इंडिया गेट बना है। ऑप्शन नंबर यहां पर India Gate, option number C right answer हो जाएगा। यह प्रथम विश्व युद्ध में शहीद हुए सैनिकों की स्मृति में बनाया गया है। 1946 में भारत में अंतरिम सरकार बनाने के लिए लॉर्ड वेवेल ने किसे आमंत्रित किया था बताइए? 1946 की बात हो रही है, अंतरिम सरकार बनाने के लिए लॉर्ड वेवेल ने आयोजित किया, बुलाया था, आमंत्रित किया था किसको? जवाहरलाल नेहरू को बुलाया था लॉर्ड वेवेल ने। Option number A Jawaharlal Nehru गए थे 1946 में लॉर्ड वेवेल के पास, आमंत्रित किया गया था अंतरिम सरकार बनाने के लिए। सिंधु घाटी सभ्यता डैश वर्ष पुरानी है और दक्षिण में गंगा घाटी के निचले क्षेत्रों व उत्तर में मालवा तक फैली हुई है। अब सिंधु घाटी सभ्यता कितने ईसा पूर्व पुरानी है आपको यह बताना है, सिंपल सा क्वेश्चन है। तो सिंधु घाटी सभ्यता करीब करीब 3000 ईसा पूर्व पुरानी है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा, 3000 ईसा पूर्व। किसका विकास 5000 बीसी मतलब बिफोर क्राइस्ट ईसा पूर्व से मालवा के दक्षिण की ओर और उत्तर की ओर गंगा घाटी के पूरे तलहटी क्षेत्र में फैला हुआ था। तो करीब करीब 5000 ईसा पूर्व आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहां पर प्रश्न के लिए ए, सिंधु घाटी सभ्यता। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर इसका विकास तीन हजार पांच हजार ईसा पूर्व से स्टार्ट हो गया था, लेकिन यहां पर क्या क्वेश्चन पूछा गया है, यहां पर यह पूछा गया कितनी साल पुरानी है, मतलब खत्म कब हुई, तो करीब 2000 साल ये रही है सिंधु घाटी सभ्यता, 5000 बीसी से लेकर 3000 बीसी करीब करीब, और ये करीब करीब आंकड़ा है।
भारत का इतिहास सिंधु घाटी सभ्यता के जन्म से शुरू होता है, जो अस्तित्व में आई करीब करीब कब? देखो यहाँ पर भी आपको ऑप्शन अलग अलग दिख रहे हैं, तो करीब करीब अस्तित्व में आई ये पूछा गया है, तो ये करीब करीब आपकी अस्तित्व में मतलब चालू हुई तो साढ़े चार हजार ईसा पूर्व। आपको ऑप्शन के अनुसार दिखाना है, ये लगभग मान्यता है, कोई उस समय का अभी तक पैदा नहीं है, ठीक है, इतना पुराना, तो आपको लगभग जो ऑप्शन है उसके अनुसार लगाना है। यदि पूछा जाए कब अस्तित्व में आई तो पांच हजार बीसी से लेकर चार हजार पांच सौ बीसी तक आप लगा सकते हो टिक, ठीक है। सिंधु सभ्यता के लोग डैश बनाने के लिए तांबे और टिन को मिश्रित करते थे, तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग भैया बहुत एक्टिव थे, आप सभी को पता होगा नगरी सभ्यता है, वो तान, तांबे और टिन को मिलाकर क्या बना देते थे, वो कांच से बना देते थे, ऑप्शन नंबर बी, और कांस्य का यूज करते थे। तांबे और टिन को मिलाकर सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कांस्य का निर्माण करते थे, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थान नहीं है, बताइए। एक स्थान नहीं है महत्वपूर्ण, ऑप्शन पढ़ लीजिए फटाफट बताइए। इनमें से तीन जानते होंगे आप, बता देता हूं मैं आपको, कालीबंगा, हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, ये तीनों आप जानते होंगे। आ, जो है आजमगढ़ ये सिंधु घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थान नहीं था। अगला क्वेश्चन देखिए, मोहनजोदाड़ो नाम का अर्थ में मुर्दों का टीला, ये किस भाषा में बोला जाता है? मतलब हिंदी अर्थ है मुर्दों का टीला, मोहनजोदाड़ो किस भाषा का शब्द है? इसका अर्थ यही होता है, मोहनजोदाड़ो का अर्थ होता है मुर्दों का टीला। तो मोहनजोदाड़ो ये वर्ड है आपका सिंधी भाषा का, ऑप्शन नंबर यहां पर डी सिंधी भाषा राइट आंसर है। सबसे पुराना वेद कौन सा इनमें से, सबसे पुराना वेद इनमें से कौन सा है? तो सबसे पुराना वेद है आपका ऋग्वेद, ऑप्शन नंबर यहां पर डी ऋग्वेद प्रश्न के लिए राइट आंसर है। ऋग्वेद में ऐसे कितने मंत्र हैं जिनमें अप्रमाणिक जो है वलखिल्य भजन शामिल हैं, बताइए। ऋग्वेद में कितने मंत्र हैं भजन के रूप में जो शामिल किए गए हैं? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ऋग्वेद में आपके एक हजार अट्ठाईस मंत्र हैं, option number B right answer है। ऋग्वेद में डैश मंत्र हैं, सेम क्वेश्चन, तो ऋग्वेद में एक हजार अट्ठाईस मंत्र हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वेद जादुई अनुष्ठानों और वशीकरण के बारे में बताया जाता है, बताइए। जादू टोना वगैरह जो करते हैं लोग, किस वेद को मानते हैं, उसमें जादुई अनुष्ठानों के बारे में भी दिया है और वशीकरण के बारे में भी दिया है। यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर है आपका Atharvaveda, option number A Atharvaveda right answer है प्रश्न के लिए। निम्नलिखित में से कौन से वेद में संगीत का वर्णन किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार पूछा गया है, आप सभी को पता होगा। संगीत से संबंधित है, सा से संगीत, सा से सामवेद, ऑप्शन नंबर ए सामवेद में संगीत का वर्णन किया गया है, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किस उपनिषद में वसुधैव कुटुंबकम शब्द का उल्लेख किया गया है, बताइए। वसुधैव कुटुंबकम, पूरा संसार हमारा परिवार है, बताइए वसुधैव कुटुंबकम। तो राइट आंसर हो जाएगा ये है आपका महा उपनिषद में, ऑप्शन नंबर ए महा उपनिषद राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, आपको बताना है कि डैश उपनिषदों में से डैश उपनिषद मुख्य माने जाते हैं। कितने उपनिषदों में से कितने उपनिषद मुख्य माने जाते हैं? तो टोटल आपके उपनिषद हैं 108। 108 उपनिषदों में से 11 उपनिषद मुख्य माने जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। 108 में से 11 उपनिषद मुख्य माने जाते हैं। सबसे पुराना उपनिषद इनमें से कौन सा है बताइए? सबसे पुराना उपनिषद इनमें से कौन सा है, क्या हो जाएगा सही आंसर? तो सबसे पुराना जो उपनिषद है उसका नाम है आपका छंदोग्य उपनिषद। ऑप्शन नंबर डी यहां पर छंदोग्य उपनिषद राइट आंसर हो जाएगा। आर्य संस्कृति के सर्वोच्च काल में गंगा घाटी के जनपद जो संख्या में थे, जिनको महाजनपद बोला गया है या बन गए हैं, तो महाजनपदों की संख्या कितनी थी? तो महाजनपदों की संख्या आपकी 16 थी। Option number A right answer है। पार्श्वनाथ जो एक क्षत्रिय और बनारस के राजा अश्वसेन का पुत्र था, वह डैश जैन तीर्थकर बना। पार्श्वनाथ जी जो थे एक क्षत्रिय थे और ये बनारस के राजा अश्वसेन के पुत्र थे। ये जैन तीर्थकर बन गए थे, कौन से नंबर के थे? तो पार्श्वनाथ जी यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? तेईसवें जैन तीर्थकर बने थे। Option number A right answer है। महावीर तीर्थकरों में अंतिम तीर्थकर माने जाते हैं, ये कौन से नंबर के तीर्थकर हैं? तो महावीर स्वामी जी चौबीसवें नंबर के तीर्थकर हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर है। डैश का जन्म पांच ईसा पूर्व में हुआ था और चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में 80 वर्ष की उम्र में उनकी मृत्यु भी हो गई थी। राइट आंसर हो जाएगा। ये जो जन्म और मृत्यु दिया है ये बुद्ध का दिया हुआ है। पांच ईसा पूर्व में बुद्ध जी का जन्म हुआ था और मृत्यु हुई थी आपकी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, 80 वर्ष की उम्र में मृत्यु हुई थी बुद्ध जी की। किस वृक्ष के नीचे रानी माया देवी ने गौतम बुद्ध को जन्म दिया था बताइए? तो गौतम बुद्ध जी को जन्म दिया था, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा वृक्ष था? साल का वृक्ष था। ऑप्शन नंबर ए साल का वृक्ष राइट आंसर है। बौद्ध धर्म की नींव महान सच्चाइयों एवं अंगीय पथ पर आधारित है। कितनी महान सच्चाई हैं और कितने अंगीय पथ हैं? राइट आंसर हो जाएगा चार महान सच्चाइयां हैं और आठ अंगीय पथ हैं। ऑप्शन नंबर डी चार महान सच्चाइयां और आठ अंगीय पथ राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा भगवान बुद्ध की चार महान सच्चाइयों में से नहीं है पूछा गया है, नहीं है। तो आपको बताने पहले चार महान सच्चाई बता देते हैं। संसार दुखों का घर है, बिल्कुल सही है, ये बोला है उन्होंने। दुख का कारण इच्छा है, ये भी बोला है बुद्ध जी ने। इसके अलावा क्या बोला है? एक गलत है एक सही है। तो आपको पहले सही बता देते हैं। सही है आपका, यह एट फोल्ड पथ के पालन से किया जाता है, ये सही है। और आपका गलत है, यदि इच्छाओं से छुटकारा नहीं मिलता तो दुखों से निवारण नहीं हो सकता, ऐसा तो नहीं बोला है बुद्ध जी ने। ऑप्शन नंबर यहां पर सी सही आंसर हो जाएगा, ये नहीं बोला गया है बुद्ध जी के द्वारा।
त्रिपिटक पवित्र धर्म ग्रंथ कौन से धर्म से संबंधित है? तो त्रिपिटक ये संबंधित है आपका ऑप्शन नंबर जैन धर्म से। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी जैन धर्म प्रश्न के लिए राइट आंसर है। त्रिपिटक डैश उपदेशों का सबसे पहला संग्रह है। तो त्रिपिटक जो है ये है आपका <clears throat> बौद्ध धर्म का संग्रह, option number C right answer है। बौद्ध ग्रंथों का अध्ययन करने के लिए विजयवाड़ा में कौन सा चीनी विद्वान रहा था? तो विजयवाड़ा में बौद्ध धर्म का अध्ययन करने के लिए रहे थे जुआन जांग। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर है, जुआन जांग। बोध गया किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो बोध गया राइट आंसर हो जाएगा, ये बिहार में स्थित है। Option number B right answer है बिहार। गौतम बुद्ध ने अपने उपदेशों में जन साधारण की डैश भाषा का प्रयोग किया है। तो गौतम बुद्ध जी ने अपने उपदेशों में पाली भाषा का प्रयोग किया है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है, पाली भाषा। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो गौतम बुद्ध जी ने सबसे पहला उपदेश दिया था अपना सारनाथ में। ऑप्शन नंबर सी सारनाथ प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जातक कथाओं में डैश के जन्म और उसके पूर्व जीवन का वर्णन मिलता है। तो जातक कथाओं में मिलता है बुद्ध के जन्म और उनके पूर्व जीवन का वर्णन। Option number A right answer है। जैन धर्म और बौद्ध धर्म के उदय में भारत में डैश ईसा पूर्व शताब्दियों में धार्मिक अशांति देखी गई थी। तो जैन धर्म और बौद्ध धर्म जब उदय हुए थे तो भारत में छठी शताब्दी पूर्व अशांति थी बहुत ज्यादा। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। गौतम बुद्ध की मां का नाम इनमें से क्या था बताइए। तो गौतम बुद्ध जी की मां का नाम कई बार एग्जाम में आया है माया। ऑप्शन नंबर ए माया नाम था गौतम बुद्ध जी की मां का। सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म के आदर्शों के प्रचार के लिए धर्म प्रचारकों को दूर दराज के स्थानों पर भेजा ताकि लोग भगवान बुद्ध की शिक्षाओं द्वारा अपने जीवन को प्रेरित कर सकें। आपको बताना है इन धर्म प्रचारकों में उनका पुत्र और पुत्री शामिल थे, उनका नाम क्या था बताइए। तो सम्राट अशोक के पुत्र और पुत्री शामिल थे जिनका नाम था महेंद्र पुत्र और संघमित्रा, ये दोनों शामिल थे, याद रखना। इन्होंने भी बौद्ध धर्म का प्रचार किया। डैश ने धर्म विजया मतलब धार्मिकता द्वारा विजय की नीति विकसित की। <clears throat> तो धार्मिकता द्वारा विजय की नीति अशोक ने विकसित की। ऑप्शन नंबर यहां पर सी सही आंसर है, अशोक। अशोक के शासनकाल की सबसे महत्वपूर्ण घटना कलिंग आधुनिक युग डैश पर विजय थी, जो उसके जीवन का एक महत्वपूर्ण परिवर्तन सिद्ध हुआ। तो कलिंग कहाँ था? तो कलिंग जो है आधुनिक युग में उसको कहा जाता है उड़ीसा। उड़ीसा में है option number D Orissa right answer है कलिंग। अशोक ने डैश के युद्ध के बाद बौद्ध उपदेशों को अपना लिया था। तो अशोक ने कलिंग के युद्ध के बाद बौद्ध उपदेशों को अपना लिया था। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर है। प्रसिद्ध कलिंग युद्ध ने सम्राट अशोक को युद्ध छोड़ने और बौद्ध धर्म अपनाने के लिए प्रेरित किया था। यह युद्ध उड़ीसा में कब लड़ा गया था बताइए? कलिंग युद्ध उड़ीसा में कब लड़ा गया था? तो कलिंग युद्ध उड़ीसा में लड़ा गया था 261 बीसी में। यहां पर ऑप्शन नंबर ए 261 बीसी में कलिंग युद्ध लड़ा गया था। चंद्रगुप्त का पुत्र डैश मौर्य सम्राट साम्राज्य के सिंहासन पर बैठने वाला दूसरा शासक था। तो चंद्रगुप्त का जो पुत्र था उसका नाम था आपका बिंदुसार, ये बैठा था मौर्य साम्राज्य पर दूसरा शासक। अगला क्वेश्चन देखिए, सम्राट अशोक डैश का पुत्र था जो मौर्य वंश से संबंधित था। तो सम्राट अशोक जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ये बिंदुसार के पुत्र थे जो कि मौर्य वंश से संबंधित थे।
सम्राट अशोक ने पत्थर के स्तंभों और पत्थर के तख्तों पर अपने डैश आधित आदेश उत्कीर्ण करवाकर अपने राज्य के प्रमुख स्थानों पर स्थापित किए ताकि लोग तदनुसार आचरण कर सकें। तो अशोक के शिलालेखों की बात हो रही है, पत्थर पर उत्कीर्ण कराए थे। ऑप्शन नंबर बी चौदह शिलालेख, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। डैश मौर्य साम्राज्य की राजधानी थी, तो मौर्य साम्राज्य की राजधानी थी आपकी Pataliputra, option number B Pataliputra right answer है। कौटिल्य का अर्थशास्त्र हमें प्रशासन के बारे में जानकारी देता है। अब कौटिल्य किस प्रशासन के बारे में जानकारी देता है? तो ये मौर्य प्रशासन के बारे में जानकारी देता है कौटिल्य का अर्थशास्त्र, ऑप्शन नंबर बी मौर्य प्रशासन। कुषाण राजाओं ने सबसे मशहूर, कुषाण राजाओं में सबसे मशहूर डैश थे जो कुषाण राजवंश में तीसरे शासक थे। तो कुषाण राजाओं में सबसे महत्वपूर्ण थे आपके कनिष्क, ये तीसरे कुषाण राजवंश थे और सबसे फेमस थे कनिष्क, याद रखना। ईसा पूर्व, कितने ईसा पूर्व डैश शताब्दी की शुरुआत में कुषाणों ने भारत की उत्तर पश्चिम सीमा पर अपना अधिकार स्थापित किया था। तो उत्तर पश्चिमी सीमा को कुषाणों ने जीता था, वो जीता था पहली, पहले ईसा पूर्व में, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, उड़ीसा के उदयगिरी से हाथी गुम्बा शिलालेख कलिंग के राजा डैश ने लिखा था। तो हाथी गुम्बा शिलालेख ये लिखा था कलिंग के राजा खारवेल ने, ऑप्शन नंबर एक खारवेल राइट आंसर है। हर्षवर्धन के राज्यसभा, राज्यसभा कवि कौन थे? तो हर्षवर्धन के राज्यसभा कवि बाण भट्ट जी थे, option number B Banabhatta ji right answer है। हर्ष की मृत्यु के बाद सातवीं शताब्दी के आसपास प्रभुत्व में आए और उसके काल को भारत के अंधे युग के रूप में जाना जाता था, कौन आए थे? तो सातवीं शताब्दी में आए थे राजपूत, उनके काल को अंधे युग के तौर पर जाना जाता है, ऑप्शन नंबर ए। चंद्रगुप्त द्वितीय ने गुप्त साम्राज्य का डैश ईस्वी में गुजरात तक विस्तार कर लिया था। तो चंद्रगुप्त द्वितीय द्वारा विस्तार कर लिया गया था गुप्त गुजरात तक 390 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर डी। चीनी यात्री इत्सिंग ने तीन वर्ष ठहरकर संस्कृत भाषा सीखी थी, ये कहाँ ठहरे थे? तो चीनी यात्री इत्सिंग ये ठहरे थे, इन्होंने किस भाषा? तो ताम्रलिपि, यहां पर सही आंसर हो जाएगा ताम्रलिपि में तीन वर्ष ठहरकर इन्होंने संस्कृत भाषा को सीखा था, ताम्रलिपि। अगला क्वेश्चन देखिए, हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट वंश के राजाओं ने किस पर आधिपत्य प्राप्त करने के लिए दूसरे के साथ युद्ध किया था? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, इन लोगों में युद्ध हुआ था कन्नौज पर आधिपत्य प्राप्त करने के लिए, option number B Kannauj right answer है। डैश सातवीं और आठवीं सदी में बहुत शक्तिशाली हो गए थे और कांचीपुरम उनकी राजधानी थी। यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आपका पल्लव बहुत शक्तिशाली हो गए थे और उनकी कांचीपुरम राजधानी थी, सातवीं और आठ-, आठवीं शताब्दी की बात है। डैश पांड्य वंश की राजधानी थी, तो पांड्य वंश की राजधानी आपकी Madurai, option number C Madurai right answer है।
किसने मदुरई के आसपास के क्षेत्र पर शासन किया और तेरहवीं शताब्दी में सर्वोच्चता प्राप्त की? तो मदुरई के आसपास के शासन पर पांड्यों का राज्य था, तेरहवीं शताब्दी की बात है, सर्वोच्चता प्राप्त की इन्होंने। विंध्याशक्ति डैश वंश के संस्थापक थे, तो विंध्याशक्ति ये थे आपके वाकटक वंश के संस्थापक। Option number A right answer है, वाकटक वंश। पाल राजवंश का पहला राजा कौन था? तो पाल राजवंश का सबसे पहला राजा गोपाल था। Option number A Gopal right answer है। तमिल कवि कंबन ने निम्नलिखित में से किस ग्रंथ के तमिल संस्करण का संकलन किया? तो तमिल कवि कम्मल ने, इन्होंने रामायण का संस्करण किया था तमिल भाषा में। ऑप्शन नंबर बी रामायण। निम्नलिखित में से किसने प्राचीन भारत में मृच्छकटिका पुस्तक संकलित की थी? तो मृच्छकटिका ये पुस्तक थी आपकी शूद्रक की। Option number B Shudraka right answer है। प्राचीन भारत में कल्हड़ द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी गई? तो कल्हड़ के द्वारा यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी राजतरंगिणी कल्हड़ ने लिखी थी। संगम काल में महाकाव्य शिल्पाधिकारम और मणि मेखले किस भाषा में लिखे हुए हैं? तो शिल्पाधिकारम और मणि मेखले ये तमिल भाषा के ग्रंथ हैं। Option number D right answer है। निम्नलिखित में से किसने संस्कृत नाटक मुद्रा राक्षस लिखा है? तो संस्कृत नाटक मुद्रा राक्षस ये लिखा गया है आपका विशाख दत्त के द्वारा। Option number C right answer है, विशाख दत्त। निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन ग्रंथ पांचवा वेद भी कहा जाता है? तो पांचवा वेद कहा जाता है महाभारत को। ऑप्शन नंबर डी महाभारत को पांचवा वेद भी कहा जाता है। निम्नलिखित में से किसने रघुवंशम संकलित की थी? तो रघुवंशम के लेखक संकलित कर्ता कालिदास जी हैं। Option number C Kalidas ji right answer है। पंचतंत्र का लेखक कौन है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, कई बार आया हुआ है। विष्णु शर्मा जी पंचतंत्र के लेखक हैं, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से किसने भारत के प्राचीन ग्रंथ नाट्य शास्त्र को संकलित किया? तो प्राचीन ग्रंथ नाट्य शास्त्र को संकलित करने का श्रेय भरत मुनि जी को जाता है। Option number D Bharat Muni ji right answer है। प्राचीन संस्कृत व्याकरण पुस्तक अष्टाध्यायी के लेखक कौन है? तो अष्ट अध्यायी के लेखक यहां पर राइट आंसर है Panini, option number C Panini right answer है। हर्षचरित्र राजा हर्षवर्धन की जीवनी किसने लिखी थी? तो हर्षचरित्र ये राजा हर्षवर्धन की जीवनी है, बाणभट्ट द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर सी। डैश द्वारा रचित हर्षचरित्र हमें हर्ष और उसके प्रशासन के बारे में जानकारी देती है। तो हर्षचरित्र यहां पर राइट आंसर हो जाएगा बाणभट्ट द्वारा रचित हर्षचरित, ऑप्शन नंबर ए। आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है, आपको कमेंट करके बताना है प्राचीन काल में अमर सिंह द्वारा भाषा के शब्दों का एक शब्दकोश तैयार किया गया था जिसका नाम क्या था बताइए। अमर कोश, जिसका नाम अमर कोश था, ये किस भाषा में लिखी गई थी? इस प्रश्न का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। देखते हैं आप लोगों में से कितने लोगों को इस प्रश्न का आंसर पता है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। रोज ऐसे ही क्वेश्चन पढ़ना है टॉपिक वाइज, इतिहास, polity, geography, history, जो भी आपको पढ़ना है आप कमेंट करके बताइए, हम जरूर लेकर आएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।